नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल में। दोस्तों, यदि आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। आज कोई बहुत भाग्यशाली होगा जो 2 मिनट निकालकर 5 बार सुनेगा ये शब्द। दोस्तों, जो भी व्यक्ति इस मंत्र को सुन लेगा उसके जीवन के हर कष्ट ही मिट जाएंगे। इस मंत्र को अगर आप एक बार भी सुन लेते हैं तो आपका जीवन सरल हो जाएगा। दोस्तों, भगवान गणेश जी को विघ्नहर्ता कहा जाता है, इसलिए जीवन में विघ्न बाधाएं जब आने लगे तब गणेश जी की आराधना जरूर करनी चाहिए। खासकर उनका जो मंत्र है उसमें अद्भुत चमत्कारी शक्ति है। मानते हैं आप बहुत पूजा पाठ करते हैं, लेकिन मंत्र जो छंदों में होता है उसका जो ध्वनि होती है वो आपके जीवन के कष्टों को समाप्त कर देती है। वनवांछित फलों की प्राप्ति के लिए आप इस मंत्र का जप कर सकते हैं और सुन भी सकते हैं। इसका लाभ आपको मिलना ही मिलना है। मंत्र बताने से पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा। दोस्तों, भगवान शिव और माता पार्वती के पुत्र गणेश जी इस मंत्र से बहुत जल्द प्रसन्न होकर आपको आपकी मनोकामना पूर्ण करते हैं। तो आप इस मंत्र को बड़े ध्यान से सुनिएगा। ओम ग्लौम गौरी पुत्र वक्रतुंड गणपति गुरु गणेश, ग्लौम गणपति रिद्धिपति सिद्धपति मेरे कर दूर क्लेश। एक बार फिर से सुनिएगा। ओम ग्लौम गौरी पुत्र वक्रतुंड गणपति गुरु गणेश, ग्लौम गणपति रिद्धिपति सिद्धपति मेरे कर दूर क्लेश। ये मंत्र ऐसा है दोस्तों कि इसको अगर आप सुन भी लें तो आपके दुखों का, बीमारियों का अंत होना तय है, यानी कि रोग, शोक, ऋण, कर्ज, इन सबसे मुक्ति मिलती है। लेकिन आप इसे प्रेम से सुनिएगा, क्रोध मत कीजिएगा, द्वेष मत रखिएगा, ईर्ष्या मत रखिएगा, जलन मत रखिएगा, क्योंकि अगर ऐसी भावनाएं रहेंगी तो मंत्र आपको लाभ कैसे मिलेगा। आपको तो मंत्र ग्रहण करना है, इसलिए इन भावनाओं को काबू रखना बहुत जरूरी है। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जय गणेश।